एक बार फिर से स्वागत है Ghatna chakra में आपका। हम बात करेंगे जेडीयू के बाद अब शिवसेना ने नरेंद्र मोदी पे हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि अगर नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाता है तो उससे एनडीए को नुकसान होगा। पुष्पेंद्र, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, ये एनडीए और नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी को लेके एनडीए में जो लगातार ये दूसरी पार्टी है और ऐसी पार्टी है जिसके बाद, जिसके बारे में ये कहा जाता था कि नेचुरल एलाई है, ये नेचुरल अननेचुरल एलाइज कैसे बनते जा रहे
<laughs> देखिए देखिए, एक तो मुझे लगता है कि एनडीए और भारतीय जनता पार्टी में फ़र्क करना पड़ेगा। क्या आप एनडीए की हालत में वोट मांगने जाएँगे या भारतीय जनता पार्टी की हालत में वोट मांगने जाएँगे? दो बातें होनी है। भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोहन को, नरेंद्र मोदी को आगे करे, आडवाणी को आगे करे, ये बीजेपी का अपना मामला है। लेकिन कोई भी एनडीए का घटक ये नहीं अभी तक बता पा रहा कि अगर उन्हें अगली बार 2014 में सत्ता में आना है तो कौन सा ऐसा फॉर्मूला है जिसके तहत उसकी गिनती 272 का आंकड़ा पार कर ले, चाहे वो जेडीयू के लोग हों, चाहे वो शिवसेना के लोग हों या और लोग हों, वो आंकड़ा नहीं बता पा रहे कि किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे।
हैं? जी। जी।
नरेंद्र मोदी आ जाएँगे तो ये जो 116 सीटें हैं ये बढ़ जाएँगी, कुछ लोगों का मानना है, और एनडीए के पार्टनर्स का मानना है ये घट जाएँगी। तो फिर वो नेता बताएँ ये लोग, शिवसेना जो है या अकाली दल है, कि भाई बीजेपी इनको आगे कर दे और उसकी वजह से सीटें बढ़ जाएँगी। आखिर में इस पूरे खेल का नतीजा तो यह है ना है कि आपके पास कितने एमपी हैं कि जिसकी वजह से आप सरकार बनाएँ, या ये सिर्फ कह देने से बात आप पूरी हो जाती है कि नहीं नरेंद्र मोदी के आने से एनडीए को नुकसान होगा, तो भाई फायदा किससे होगा वो भी सजेस्ट करें ना। सिर्फ ये बात कह करके बात इतिश्री कर देने का कोई अर्थ नहीं है
नहीं, इसके पीछे कुछ कारण तो होगा। शिवसेना जैसे बीजेपी के अलाइज अगर नरेंद्र मोदी को हिंदू विरोधी कहते हैं या कहते हैं कि उनसे नुकसान होगा, और जिनको ये पता है उस पार्टी को कि भारतीय जनता पार्टी में जो नरेंद्र मोदी का जो कद बढ़ा है या जो उनको उनकी जो जिम्मेदारी बढ़ी है, जिस तरह से राजनाथ सिंह लगातार कह रहे हैं कि उनका पूरे देश में वो जाएंगे, प्रचार करेंगे, और इस बीच में सामना के माध्यम से, लेख के माध्यम से माना जाता है कि वो शिवसेना का जो है आधिकारिक उनकी सोच है, उनकी समझ है।
कि वो उनका हाँ।
तो बीजेपी और जब इंडियन बीजेपी और शिवसेना का अलायंस बहुत पुराना अलायंस है और इस अलायंस के बाबत अगर इस बयान को देखें तो कुछ कुछ तो राजनीतिक मायने हैं इसके।
मुझे लगता है शिवसेना की इस वक्त की जो समस्या है कि आप ये भी ध्यान रखें कि शिवसेना, आज की शिवसेना और अब से एक साल पुरानी शिवसेना में फ़र्क ये था कि पहले बाला साहब ठाकरे ज़िंदा थे और शिवसेना की हैसियत दूसरी हुआ करती थी।
जी।
अब उनके पुत्र जो है उस शिवसेना को उतना नहीं चला पा रहे हैं। उसके मुकाबले जो उनके रिश्ते के भाई हैं राज ठाकरे, उनकी नज़दीकी मोदी के साथ है, वो मोदी के साथ खुल के खड़े हैं।
जी।
तो यह भी हो सकता है कि शिवसेना और राज ठाकरे के बीच का जो मामला है उसमें उन्होंने ये स्टैंड लिया है राज ठाकरे को कमजोर करने के लिए। तो आज शिवसेना वो शिवसेना नहीं है जो बाल ठाकरे की शिवसेना थी, तो कोई तय नहीं है कि शिवसेना की जो सीटें थी वो उतनी ही रहेंगी। और राज ठाकरे क्योंकि मोदी के नजदीक हैं तो लिहाजा मोदी का विरोध करके वो हिंदुत्व का विरोध नहीं कर रहे।
जी।
शिवसेना ये कहे कि हम हिंदू हैं और हम हिंदूवादी ताकत होने के बाद हम कांग्रेस का सपोर्ट करेंगे, ये तो होना नहीं है। उनको आखिर में बीजेपी और शिवसेना के बीच में हिंदुत्व की राजनीति में कोई बहुत ज्यादा नहीं है, कोई उग्र है कोई सॉफ्ट है, इससे ज्यादा तो नहीं है। तो मैं समझता हूं ये बयान राज ठाकरे और शिवसेना की जो महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स है उसको ध्यान में रख के दिया गया है।
हरकेश जी, बड़े जैसे जैसे चुनाव आते जा रहे हैं, यूपीए से भी कई घटक दल चले गए, किसी ने विड्रॉ कर लिया, कोई मंत्री पद छोड़ दिए, चले धीरे धीरे वापस जा रहे हैं। और चुनाव आते आते जो विपक्ष, मुख्य विपक्षी दल है, चूँकि उन्हें लग रहा है कि वो आ, सत्ता पे कब्जा कर सकते हैं, इस बीच में यहाँ भी लड़ाई तेज होती नजर आ रही है। तो इसके इसमें चूंकि इसके पीछे जी
एक बात आपको बताऊं मैं, पिछले कुछ वर्षों से, ये कुछ दशकों से देख रहा हूं, वर्षों से नहीं, हमारे देश की राजनीति में बहुत से नेताओं ने पर्सनल राग द्वेष को हमेशा राष्ट्रीय इशू के में बदलने की कोशिश की है। उनका व्यक्तिगत मामला होता है, चाहे किसी से उनका व्यक्तिगत झगड़ा हो, मनमुटाव हो, व्यक्तिगत रूप से किसी वजह से राइवलरी हो, एक पद पाने की जो प्रतिस्पर्धा होती है वो हो, ये सब तमाम इशूज उनके व्यक्तिगत हुआ करते हैं, लेकिन उस व्यक्तिगत को वो इस तरह प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं जैसे कि कोई एक राष्ट्रीय समस्या है।
जी।
ये उस राष्ट्रीय समस्या के का एक चद्दर बना के <laughs> अपने व्यक्तिगत रागद्वेष को लोग ढकने की कोशिश करते हैं। तो ये सब बहुत सारे बयान जो इस समय आ रहे हैं, इन, इन सब इशूज में मैं जान रहा हूँ कि मैं समझ रहा हूँ और देख रहा हूँ, बहुत से लोग, आप लोग भी समझ रहे होंगे कि ये सब लोगों के इसी प्रकार की महत्वाकांक्षाओं का परिणाम है।
ये उसी का उसके बानगी है ये। तो ये आप जो ये तमाम, चाहे यूपीए में हो चाहे एनडीए में हो, दोनों जगह देख रहे हैं
देश के राजनीतिक दलों की बात मैंने किया है।
जी।
अब इसमें हो सकता है कोई राजनीतिक दल कम करता हो, जैसे कम से कम मैं अपनी पार्टी के लिए तो कहूंगा कि कम करता।
नहीं तो इसका मतलब है आप ये मान नहीं नहीं इसका मतलब आप ये मानते हैं कि फौरी तौर पे जेडीयू को जो सेकुलरिज्म का नया उनको जुकाम शुरू हो गया है कि वो जिस नज़ले में सुबह से लेकर शाम तक जितनी छींकें ले रहे हैं वो सेकुलरिज्म और कम्युनलिज्म की ले रहे हैं, लेकिन उसी पार्टी के साथ बैठ के सूबे की सत्ता में पूरा मजा भी ले रहे हैं और चुनाव के करीब करीब आते आते मोदी उन्हें देश में मंजूर नहीं है और गुजरात में मंजूर है।
सूबे क्या देश देश की सत्ता में भी लोग रहे हैं और ये घटना घटी थी और बहुत बड़ा मैंने सारा देश उद्वेलित हो गया था जब गुजरात में वो सब कांड हुआ था। लेकिन ये सारे लोग उसमें बैठे थे, आराम से थे, इन्होंने किसी ने उस समय कंडेम तो किया नहीं था।
नहीं, कोई उस वक्त सत्ता छोड़ के नहीं बाहर आया, कोई सत्ता से छोड़ के बाहर नहीं आया।
कोई क्या कोई अलग नहीं है।
कहते साहब मुसलमानों को मार दिया गया है, हम कम्युनलिज्म के असिस्टेंट पे साथ नहीं है।
अब आज आज वही आज वही मामला अगले चुनाव में वोट का एक ऐसा मामला बनने जा रहा है जिससे लोगों को व्यक्तिगत रूप से लाभ हानि होने वाली है, इसलिए उसको राष्ट्रीय इशू बताया जा रहा है।
जी। लेकिन लेकिन सडनली क्या कार, क्या कारण क्या कारण है जो कांग्रेस और यूपीए के कारण आप ये देखिए
और ये बात तो सही है, कम्युनलिज्म के खिलाफ तो सबको लड़ना ही चाहिए, लेकिन सवाल यह है कि आज तक लोग क्यों नहीं लड़ रहे थे?
नहीं सवाल है कम्युनल का सर्टिफिकेशन कौन करेगा? और कौन कम्युनल है जो अब आप साथ काम कर रहे हैं जब 16 साल तक आप सत्ता की मलाई चाटते हैं तो आपको कम्युनलिज्म याद नहीं आता है।
वही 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 बात है, तो वही वही बात।
तब आपको नहीं लगता है कि यहाँ कम्युनलिज्म है।
हम्म।
तो मैं मैं, मैं मेरा ये अचानक जो उभर आ के आ रही है इसके पीछे क्या कारण है हरकेश जी?
अचानक ये सब चीज़ें जब वो उभर के आती हैं तो वही है, वही तो बताया मैंने,
दिलीप,
ये जो व्यक्तिगत कारण है या लगता है कि चुनाव
व्यक्तिगत व्यक्तिगत
दिलीप, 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 एक चीज है साफ, मैं, मैं
बहुत नज़दीक आ रहे हैं? जी।
व्यक्तिगत राग द्वेष, व्यक्तिगत लाभ हानि, इसको राष्ट्रीय इशू के रूप में प्रोजेक्ट करना नेताओं का पिछले कई दशक से मैंने बहुत सारे नेताओं का देखा,
फिर दिलीप मुझे
जी।
उसको राष्ट्रीय इशू बना देते हैं।
देखिए, इस इमोटिव इशू को उछालने से दो फायदे होते हैं। अगर मैं अभी जेडीयू के कंटेस्ट में कहूं तो आप ये देखिए, मैं, मैं वही, वही वहां मैं चुनाव की बात कह रहा हूं, मैं दोनों के कंटेस्ट बता रहा हूं।
शिवसेना के कंटेस्ट में करके है।
अभी अभी जो मामला उठाया है कि साहब ये जो सांप्रदायिकता समस्या है ये देश के लिए खतरा है, ये देश के लिए खतरा नहीं है, ये उनके राजनीतिक भविष्य के लिए खतरा है।
ये उनके राजनीतिक भविष्य लिखा है।
एक दूसरी बात यह है कि नीतीश कुमार को आसानी इसमें यह है कि जो दूसरा चुनाव 2010 में जीता है, जो वादे जिस किस्म के उन्होंने लोगों से वो सारे में फेल हो रहे हैं।
डिलीवरी जो प्रॉमिस उन्होंने किया है किया।
अब इस देश में एक भावुक मामला ऐसा पैदा करा जाए जिसमें दो लोगों को लगे कि ठीक है भाई, रोटी मिले न मिले, सड़क मिले न मिले, इंडस्ट्री मिले न मिले, पानी मिले न मिले, लेकिन अभी कौम को बचाओ, अभी देश के लोगों को बचाओ, और लोग उसमें चले जाएं।
आपसे वो सवाल नहीं पूछा जाए कि आपने जो वादे किए थे उसको पूरा करिए। जी।
तो जब डिलीवर करने का टाइम है नीतीश कुमार को तो उन्हें कम्युनल और सेकुलर समझ में आने लगा। जब डिलीवर नहीं करने का टाइम था तब विरोध के नाते आप सत्ता में आ गए। तो ये एक तरफ उनका ये राग है। यहां तक शिवसेना की बात है, जो बात हरिकेश भाई कह रहे हैं कि लोग अपने दर्द को राष्ट्रीय दर्द बताने लगते हैं और फिर उसमें कहते हैं ये राष्ट्रीय दर्द है, ये इस दर्द को ठीक करो तब मेरा दर्द ठीक होगा, यानी राष्ट्रीय दर्द ठीक होगा तब उनका दर्द ठीक होगा।
जी।
तो इस वक्त ये निजी महत्वाकांक्षाओं की लड़ाई है जिसको लोग राष्ट्रीय पटल पर रख करके ये कहते हैं कि ये देश बचेगा तब हम बचेंगे।
तो बेसिकली उनका व्यक्तिगत जो उनके
अरे नीतीश कुमार आप बचेंगे कि नहीं बचेंगे?
चलिए बलबीर बल, बल, बलबीर पुंज है बीजेपी के नेता है उन्होंने क्या कहा वो आपको दिखाते हैं शिवसेना के बयान पे।
शिवसेना अपने आप में एक स्वतंत्र राजनीतिक दल है, वो अपनी राय रख सकते हैं।
जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का प्रश्न है, हम बार बार ये कह चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी का जो संसदीय बोर्ड है, निकाय है, वो उचित समय पर प्रधानमंत्री कौन होगा, उसके उम्मीदवार कौन होंगे, इसका निर्णय लेगा। परंतु इस बीच में लोगों को कांग्रेस से और यूपीए से पूछना चाहिए कि क्या अगले इलेक्शन में उनके प्रधानमंत्री के उम्मीदवार डॉक्टर मनमोहन सिंह होंगे, जो पिछले नौ वर्षों से प्रधानमंत्री तो नहीं है, परंतु उनके पास प्रधानमंत्री तो हैं, परंतु उनके पास कोई वास्तविक सत्ता नहीं है। जहाँ युवराज श्री राहुल गांधी होंगे, जिनके पास प्रधानमंत्री का पद तो नहीं था, परंतु अपनी माँ के साथ मिलकर उन्होंने पूरा सत्ता का और प्रधानमंत्री पद के जितने अधिकार है उनका उपभोग किया।
एक बात बता दूँ।
जी।
आज ये जो ऊहापोह की स्थिति वहाँ पैदा हुई है एनडीए में तो मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि इस ऊहापोह की स्थिति में इन लोगों ने वो जो पार्लियामेंट्री बोर्ड, इनका संसदीय बोर्ड, इसकी ढाल बना करके उसी के पीछे छिपने की कोशिश सारे नेता इनके कर रहे हैं। और आज से नहीं कर रहे, बहुत दिन से कर रहे हैं। और कब तक उसी के पीछे छिपेंगे? एक न एक दिन तो इनको सामने आना पड़ेगा, वो ढाल टूटेगी या ढाल हटेगी या ढाल को बेधा जाएगा, तब इनका क्या होगा?
लेकिन आप ये देखिए कि इस बीच में उस ढाल पे जिसकी बात हो रही है, जिस आदमी पे वो बोर्ड चर्चा करेगा, वो आदमी खुद उस बोर्ड का मेंबर हो गया है।
हाँ। हाँ सही बात
अब चर्चा में वो आदमी तय करेगा कि मुझे बनाना है या नहीं बनाना है। अब उस पर चर्चा नहीं होगी, चर्चा के अंदर ही वो आदमी मौजूद है।
बनाना है। अब वो ढाल के अंदर जाके बैठेगा।
अब आप कह रहे
और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि बीजेपी जेडीयू ने तो उन्होंने समय दिया था बीजेपी को कि आप सात आठ महीना में बताइए, लेकिन शिवसेना कहती है आप तुरंत बताएँ कि दावेदार का कौन होगा इंडिया के मीटिंग और जिसको दावेदार को बताएँ।
एनडीए की मीटिंग बुलाने के लिए कहा है।
तो क्या लगता है कि ये माना जाए कि समय जो है, चूँकि चुनाव का अब लगता है कि सबको लग रहा है कि समय से पहले चुनाव होंगे, ये भी कारण है उनको, ताकि
मुझे लगता है वो जो जो नवंबर वाला एक दिमाग में सबके है और जिस तरीके के अभी सत्र के बाद की हालत होने जा रही है, जिस तरह से मुलायम सिंह की दूरियाँ पैदा हो गई हैं, ये भी लोगों को लगता है कि जो हमारे पास समय होगा वो कम होगा और एनडीए में जब सत्ता में आएगी तभी शिवसेना को फायदा होगा, तभी जेडीयू को फायदा होगा, तभी अकाली को फायदा होगा।
जी।
लिहाजा बार बार लोग अपने हित में देख रहे हैं कि अगर एनडीए अगर बीजेपी नहीं बढ़ी आगे तो मामला कैसे होगा।
जी।
लिहाजा अगर बीजेपी को मोदी को आगे करा तो कहीं ऐसा ना हो कि जो हमारा अपने अपने सूबे में है वहाँ सूपड़ा साफ हो जाए। तो ये भी एक है, क्या कहते हैं।
जी।
फिर फिर आप ये भी देखें कि एक तरफ सीबीआई जो है वो रोज नई नई बातें कह रही है। अभी देखिए जिस तरीके से सीबीआई ने जो हलफनामा दिया है उसके बाद किरकिरी हुई, आपने प्रधानमंत्री कार्यालय के लोगों को बुलाया, लॉ मिनिस्टर ने उनको बुलाया।
अभी अभी देंगे।
तो ऐसा नहीं है, हर आदमी मुझे लगता है इस वक्त इस देश में फ्री फॉर ऑल हो गया है। जिसका जो दिल चाहे वो कह रहा है, किसी को राष्ट्र से मतलब नहीं है, किसी को मुसलमान का वोट चाहिए, किसी को क्रिश्चियन का वोट चाहिए, किसी को भुल्लर को बचाना है, किसी को अफजल गुरु को बचाना है, बस किसी तरीके से सत्ता में आना है, इसके अलावा कुछ नहीं है।
सही है। समय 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 वोट का आ गया है। स, समय वोट का समय वोट का आ गया है। लग रहा है समय वोट का आ गया है।
वोट वोट वोट, उसके अलावा कुछ नहीं है।
वोट का समय आ गया है।
नोटों से दे दें, सीबीआई दिलवा दे, रॉ दिलवा दे, हमले दिलवा दे, इलाहाबाद दिलवा दे, अकबरुद्दीन की ओवैसी की स्पीच दिलवा दे।
एक छोटा सा एक छोटा सा ब्रेक एक छोटा सा एक वोट वो, वो वोट के साथ साथ एक छोटा सा ब्रेक हमारा समय हो गया है। ब्रेक के बाद तुरंत वापस लौटते हैं।